प्रश्न चार, जलवायु प्रतिरूप यह संकेत दे रहे हैं कि केंद्रीय उष्णकटिबंधीय प्रशांत महासागर के तापमान में वृद्धि अनवरत रूप से जारी रहेगी। इसके क्या प्रभाव हो सकते हैं? ज़ाहिर है, केंद्रीय प्रशांत महासागर, स्पेशली इक्वेटोरियल पैसिफिक ओशन या उष्णकटिबंधीय प्रशांत महासागर में तापमान वृद्धि से अल नीनो प्रभाव उत्पन्न होता है। कथन एक सही हो गया। और अल नीनो प्रभाव लाभदायक भी हो सकता है, हानिकारक भी हो सकता है। यहाँ पर यह ऑस्ट्रेलिया में गेहूँ के उत्पादन के लिए हानिकारक होगा, बिल्कुल सही है। कथन एक और दो बिल्कुल सही है। तीन, यह संपूर्ण ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप के शीतकाल व दैनिक औसत तापमान को अत्यंत प्रभावित करेगा। कथन तीन गलत है। कथन तीन इसलिए गलत है, केंद्रीय उष्णकटिबंधीय प्रशांत महासागर के तापमान में होने वाली वृद्धि से जो अल नीनो उत्पन्न होगा, अल नीनो के प्रभाव के कारण संपूर्ण ऑस्ट्रेलिया में तापमान प्रभावित नहीं होगा, वरन ऑस्ट्रेलिया के कुछ भागों जैसे कि पूर्वी ऑस्ट्रेलिया अधिक प्रभावित होगा। वहाँ पे जो शीतकाल या वसंत काल में जो वर्षा होती है वह प्रभावी रूप से कम हो जाएगी और ऑस्ट्रेलिया का दक्षिण वाला भाग वो औसतन गर्म हो जाएगा। तो प्रभावित तो करेगा ऑस्ट्रेलिया को, लेकिन संपूर्ण ऑस्ट्रेलिया को एक समान रूप से प्रभावित नहीं करेगा। पूर्वी ऑस्ट्रेलिया में वर्षा को प्रभावित करेगा और दक्षिणी ऑस्ट्रेलिया में तापमान को प्रभावित करेगा। इसलिए कथन तीन गलत है और कथन तीन गलत होने की स्थिति में हमारा केवल उत्तर बनता है विकल्प एक और दो सही बचते हैं और विकल्प ए हमारा सर्वश्रेष्ठ उत्तर बनता है प्रश्न संख्या चार के लिए।